गुद मॉर्निंग फ्रेंट्स आई होप आप भी बहुत अच्छे होंगे फ्रेंट्स आप देख रहे हैं कुमार राकेश ब्लॉक्स तो कहीं न कहीं अपना पर्चे तो होना चीए दोस्त कि फ्रेंड्स मैं इसे राकेश और मैं एक छोटा सब बिहार से बिलोग करता हूं है कि बात किया जाए क्वालिफिकेशन की तो भी एससी और एडिशनल क्वालिफिकेशन की बात किया जाये दोस्त तो मेकेनिकल, डिप्लोमा मेकेनिकल, दोस्त यह मेरे छोटे सा इंटोड़क्शन था, अब चलिए बात करते हैं ब्लोगिंग की, कि मैं ब्लोगिंग में आया कैसा है, तो कहीं न कहीं, किसी न किसी के माध्यम से कोई न कोई प्लेटफॉर्म मिलता है, मुझे भी मेरे छोटे भाई के माध्यम से, यह प्लेटफॉर्म मिला, अपने अंदर भी बहुत पहले से ही, बहुत सुरू से ही, कुछ होता है कि नहीं, हम भी कुछ बने, मुझे भी लोग जाने, लेकिन फ्रेंड्स ऐसा कोई प्लेटफॉर्म नहीं दिखा, कुछ मिला नहीं, लेकिन अभी मेरे छोटे भाई के माध्यम से, यह प्लेटफॉर्म मिला है, सोशल मीडिया का, तो मैं सबसे पहले आप लोगों को, वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल, और दोस्त, मैं उतना वड़ा क्रियेटर नहीं हूँ, सौरो जोसी, प्लाइंग बेड, या मनोज डे में उतना वड ब्लॉगर्स नहीं हूँ, लेकिन अगर आप लोगों का सपोर्ट मिलेगा, प्यार मिलेगा, तो मैं एक से एक वीडियो आप लोगों को आप तक पहुचाएंगे, तो यह छोटा सा मेरा ये था, तो चलिए अब आपको कुछ सिनेमेटिक सिन दिखाते हैं, और जरूर आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक जरूर किजिएगा, सब्सक्राइब किजिएगा, और बेल आइकोन मत दवाना भूलिएगा बोस्त, तो चलिए मैं आपको सिनेमेटिक सिन दिखा रहा हूँ, जहां मैं रहता हूँ, एक छोटी सिन नदी है, सारू बगल पहाड ही पहाड दिखेगा आपको, एक से एक यहां पर पहाड है, लेकिन उस पहाड में ही सोना है, दोस्त, बात किया जाए तो सोना बोले तो आईरान ओर, समझ रहा है न, धातू, एक धातू का पत्थल है, यह पहाड जो है, इसी पहाड से आपको लोहा तेहर बनता है, जब लो पूरे वीडियो को जरूर देखें, तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ नदी, उस नदी को, बड़ी नदी नहीं है, बहुत छोटी नदी है, लेकिन यहां का जो मौसम, साम का मौसम हो, यह जो जगह है न, बहुत खुबशूरत सी जगह है, दोस्त, तो चलिए मैं आपक जंगल के उपर में पहाड है, बहुत सारे लोग यहां गाड़ी भी धुलाई होती है, यहां बहुत लोग नहाते भी है, यह देखें, देख रहा है कितनी सुहाना, आप भी सुचेंगे कि इस जगह पे मैं भी जाओं और जाके ब्लॉक बना के आओं, देखें, और यह जो अब आपको मैंने एक चीज दिखा रहा है, इस पहाड के बीच में, बोलता है न, कि किचण में कमल खिला खिलता है, उसी परकार इस जंगल के बीच में, इस पहाड के बीच में एक ऐसी खुबसूरत सी जगह है, जिसका यह नीचिला गेट है, यह देखें, जो कि इसके अं